Hello students, let's see the question. So the question says which of the following correctly represents a mercurous ion? अब ये mercurous में आप देखो एक सफिक्स है जो कि है ओ यू एस। ऐसे सफिक्स हम कहाँ इस्तेमाल करते हैं? सबसे पहले तो mercurous आया कहाँ से है? mercurous आया है मरकरी से। तो ये जो आयन है ये मरकरी का आयन है, तो ये रहा मरकरी का सिंबल, इसका ही आयन रहा होगा। अब ओ यू एस सफिक्स जो है इसको हम किसके लिए इस्तेमाल करते हैं? आप याद करके देखो, आपने पढ़ा है वेरिएबल वैलेंसी, यानी कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जिसके मोर देन वन वैलेंसी हो सकता है, जिसमें से एक मरकरी भी है। तो मरकरी के क्या-क्या वैलेंसीज दिखते हैं? मरकरी के दो वैलेंसीज देखे जाते हैं इन जनरल, वन एंड टू। और आपको पता है जो लोअर वैलेंसी है उसके लिए हम जो सफिक्स इस्तेमाल करते हैं वो है ओ यू एस, एंड जो हायर वैलेंसी है उसके लिए जो हम इस्तेमाल करते हैं सफिक्स में वो है क्या? आई सी, इक। ओके, तो mercurous कौन सा होगा? mercurous होगा जिसमें ये है, यानी वैलेंसी वन है। तो वैलेंसी किसका वन होगा? चार्ज के साथ रिलेट कर लेते हैं। अगर वैलेंसी वन है तो चार्ज कितना होना चाहिए? चार्ज होना चाहिए माइनस वन या प्लस वन, क्योंकि चार्ज के साथ वैलेंसी सेम है। लेकिन चार्ज में साइंस होंगे एंड वैलेंसी में साइंस नहीं होंगे। तो चार्ज में यहाँ कौन सा साइन लगेंगे? प्लस साइन लगेगा या माइनस साइन लगेगा? एक चीज़ देख लो, ये जो मरकरी है ये क्या है? ये एक मेटल है, राइट। अब मेटल्स जनरली कैटायंस बनाते हैं, कैटायन यानी प्लस चार्ज होंगे, पॉजिटिव चार्ज होंगे, तो प्लस वन। तो क्योंकि ये मेटल है तो इससे हमें क्या मिलने वाले हैं? कैटायन। तो mercurous ion जो है ये एक कैटायन है, ओके, और इसमें प्लस वन चार्ज लगे हुए हैं, जिसको अदरवाइज ऐसे लिख सकते हैं। अगर टू थ्री फोर हो तो टू थ्री फोर ये नंबर्स हम लिखते हैं, लेकिन अगर प्लस वन होता है तो वन को हम नहीं लिखते हैं, सिर्फ प्लस लिख के छोड़ सकते हैं। तो ये कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन ए। आई होप ये समझने में आपको कोई डिफिकल्टी नहीं है। Thank you so much.